पहले एक पैन में हम 400 ml दूद लेके गड़म कर लेंगे और फिर उसमें आदा कप चीनी डालके उसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे फिर 60 ml कंडेंस मिल्क डालेंगे तोरी सी केसर डालेंगे कलर और फ्लेवर के लिए फिर 10-17 मिनिट इसे पकाएंगे इसी दौरान हम एक फ्लैट पैन लेंगे उसमें 2 टेबिल स्पून रिफाइंड ओयल और एक चौथाई कप घी डालेंगे उसके बाद ब्रेट स्लाइसेस को हम डाइगोनली कर्ट कर लेंगे और पैन फ्राई करने डाल देंगे हमें ब्रेट को क्रिस्प और गोल्डन ब्राउन कलर होने तक पकाना है जैसे आप देख रहे हो हमारे ब्रेट अच्छे से फ्राई हो गया फिर हम इसे एक अलग प्रेट में निकाल लेंगे नेक्स्ट हम दूद में एक चुटकी इलाईची पाउडर एड़ करेंगे और अच्छे से मिला के उसे उबाल लेंगे उसके बाद हमें सारे ड्राई नर्स को दूद में एड़ करना है याद रखिए दूद को हमें गाड़ा बनाना है और उसी लिए हमें मेडियम आँच में उसे चलाते रहना है अभी जैसे कि आप देख रहे हो कि दूद अल्मोस्ट खीर बन चुका है अब हम इसे ब्रेट के उपर डाल देंगे फाइनली हम इसमें फ्लेवर के लिए हाफ टी स्पून केवड़ा वाटर डालेंगे उसके बाद एक मिनिट के लिए धिमियाज में हमें ब्रेट को खीर में सोख करना है याद रखिए ब्रेट को हमें ज्यादा लंबे समय तक सोख नहीं करना है नहीं तो वो बहुत ज्यादा सोगी हो जाएगा गर्निश कीजिए और सर्फ कीजिए लाजवाब साही दुक्रा